स्वागत है हकीम साब बहुत धन्यवाद आपको अगर हम निरोगी भी है अगर हमें कोई परेशानी भी नहीं है क्या तब भी हम उन रौ माटीरियल का इस्तमाल कर सकते हैं जो बेहत कीमती होते हैं जो आप उनको बताते हैं चाहे वो गॉन सिया हो, गॉन मॉरिंगा हो, जैतुन का सिर्का हो, ऐलोवेरा का सिर्का हो, जैतुन का नमक या फिर कलॉंजी का नमक, इन तमाम राव माटीरियल का इस्तमाल किया जा सकता है? कुछ रोमेटेरियल ऐसे हैं कि ये रोक के आने को भी रोकते हैं जी जैसे मैं अक्सर कहता हूं कि जैटून का सिर्का एक ऐसा सिर्का है जो चालिस साल के बाद लेना चाहिए वैसे तो पहले भी ले सकते हैं लेकिन चालिस साल के बाद अगर लेंगे तो चालिस साल के बाद चार या पांच रोक हमारे अंदर आने का अंदेशा होता ही है और उसमें से कौन सा रोक आएगा ये नहीं पता एक हमारा कॉलिस्टॉल लगता है हर किसी का चाहीं वह दॉक्टर हो हकीम हो कोई भी हो us का कॉलिस्टॉल बढ़ने लगता है यानि जो कौन की वो जिद्धी चरवी जो हमें नुक्सान देती है, उसे कॉलिस्टॉल बढ़ते हैं अभ यह बढ़ता है तो हमें blood pressure बढ़ता है क्योंकि जब खूर गाड़ा हो जाता है तो दिल को उसको फैकने में बड़ी परिशानी होती है इसलिए blood pressure बढ़ता है और जब ये मुस्तकिल रहता है तो कभी हमें फालिज भी हो सकता है दिमाग में अगर ये चर्बी फ़स गई तो फालिज हो सकता है दिल में अगर फंजने लगी तो heart blockage हो सकता है फिर एक और खत्रा है कि diabetes भी इस उबर के बाद आती है लीवर प्राबलम आती है पेट की प्राबलम आती है इंफेक्शन की प्राबलम आती है किड्नी की प्राबलम आती है तो इन सब बीमारियों से आप सुरक्षा चाहते हैं निरोग ही भी ले सकते हैं और रोग हो गया है तो दो बार ले रोग नहीं हुआ है तो एक बार ले ताके इफ के जिंदगी गुजार सके। मेरट से हैं वैशनवी स्वागत है आपका है हालो है वैशनवी आपको मेरी अवाज मिल पा रही है हालो हालो बोलिये बोलिये मैं मुझे अपनी मंबे के बारे में पूछना है मैं उनको ना केलिस्ट्रॉल बहुत जादा बढ़ा है उनकी उम्र क्या है उम्र उनकी पचपंद ठीक है वैशनवी देवी जी देखिए ये उम्र में किसी का भी कॉलिस्ट्रॉल बढ़ता ही है जो दवा दे रहे हैं वो अभी रोके नहीं लेकिन एक दवा बता रहा हूं जो कॉलिस्ट्रॉल की दुश्मन है इसे कहते हैं जैतून का सिर्का असली ले नकली भी बहुत मार्किट में भी है नेट पर भी है असली वाला लेना है और तीन चम्मच छोटे चाय के चम्मच तीस पून जिसे कहते हैं एक गलास पानी में मिलाके रोज आना रात को पिला दिया करें कि ये बहुत मुफीदे उन लोगों के लिए जो कोलेस्टॉल के ब्लेड प्रेशर के मरीज हैं दिल के मरीज हैं और डाइप्टीस के मरीज आप जरूर दिया करें इन्हें आपकी मम्मी को फाइदा मौंकिल आई ये बात अगले कॉलर से पंजाब से हैं लता जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी नमस्कार नमस्कार ही कि अधावर सब है ब्य मैरा येष्पान है एक मेरी वहन है उसकी उमर है 45 फ्रांट में दर्द होता है अपकों के उपर और फ्रांट में दर्द हुता है 15 दिन से हो रहा है दर्द ठीक है नजला वगरा हुआ था अभी कुछ नजला कंशी जो देखिए नजला खांसी कुछ हुआ हो आपको अभी महीना पंदर दिन के अंदर तो नजले की या ऐलर्जी की दवा जो होती है उससे वो जम जाता है कफ जम जाता है तो अगर ऐसा हुआ हो तो कफ निकालने की दवा ले और एक एकसरसाइज बताता हूँ वो ले तीन तीन मिनट तो एकसरसाइज बताता हूँ ऐसा बैठे है मेरी तरह और ये ये एकसरसाइज आपको तीन मिनट रोज करनी है तीन मिनट त्री मिनट एक साथ कोई नहीं कर पाता, तो एक एक मिनिट करके तीन बार में करें, पूरे दिन में, एक तो यह, और एक ऐसे, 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 पूरी दोर से मोड़ें, यह ठोड़ी मेरी यहां तक आ जलती है, आपकी नहीं आएगी, जैसी आने लगएगी, तो आपकी जो फ्रेंड है, वो नहीं का ठीक ह सुल्तानपूर से हैं, नीरा जो स्वागत है आपका, हालो, वी मदल नमस्ते, जी नमस्कार, मेरे दो सवाल है, हसीन साथ से, जी, जी, मेरी एज है, पहतानिस वाल, मुझे एक महिने से पेशाब में दिख करते हैं, पेशाब में जलन हो रहे हैं, और मेरा दूसरा सवाल है, मेरी वाइज को पांचे महिने से, पंजों से ऊपर, उपने से नीचे, त्वैलिंग जाती है, उनकी उमर क्या है, उनकी उमर है, 35 एज़, ठीक है, ठीक है, ठीक है, पेशाब में इंफेक्शन अक्सर हो जाते हैं, मर्दों को भी और औरतों को भी, और एक आता है, नमक जैत तेंचने वाला पदार थे जो, इसे रसाइन भी कह सकते हैं, जैतून का रसाइन, इस ये नमकी नहीं नहीं होता, इसकी पहचान ये नमकी नहीं नहीं होता, इसलिए मक जैसा बिलकुल दिखता है लेकिन नमकीन नहीं होता ताकि आप नकली ना ले रए इसका एक या दो चुटकी एक गिलास पानी में डालें मिक्स करें और पी लिया करें आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है परिशाब हो परिशानी हो इनफेक्शन हो जलन हो पेट में गैस हो गब्ज हो लीवर में इनफेक्शन हो बहुत सारे रोगों का गैस वैस का सबका इलाजी है तो आप ये इस्तमाल करें और आपकी पत्नी के लिए देखिए गौन सियाह आता एक और मैं बड़ा फिकर मन्द हूँ कि ये अब नकली बहुत मिलने लगाए असली आप हासिल करें और आदा आदा ग्राम सुबह शाम खिलाएं सुबह नाचते के बाद आदों खाने के बाद रूस से दे दे पानी से दे जैसे भी चाहें खाने के बाद इदे इसे अदा आदा ग्राम ये बहुत तेज होता इससे जादा लेना मना है और वेस्टन ट्वालिट आपकी पत्नी के लिए जरूरी है ये कुर्सी वाला शोचाले ये बहुत जरूरी दवा से भी ज़्यादा जरूरी है और कुछ दिन मेहनत ना करें वज़न ना उठाएं तो लगी ये अगर असली मिल गया लकली बहुत मिलता है तो पंद्रह सोला रुपे रोस का इलाज है अधा गिराम सुबधे अधा गिराम शाम नाचते और खाने के बाद पांच साथ दिन के बाद फाइदा शुरू करता है और सो गिराम भी किसी को असली मिल गया तो फाइदा होना मुमकिन है दिल्ली से हैं दयावती जी स्वागत है आपका नमस्के मैम जी नमस्कार नमस्कार भाई साब जैहें अदाब कहिए बहन क्या हाल है ठीक है भाई साब भाई साब ये बताओ ये गोंद सिया गोंद मुरिंगा और जतुनका फिरका ये हम कितने दिन तक रख सकते हैं गर में खराब तो नहीं होता ये अधिए दो साल तो नहीं होता कुछ भी और मौस्चर से ज़रा बचा के रखते हैं ये बहुत गर्मी से ये बहुत नमी से तो ये तो सवाल हो गया आपका और कोई सवाल तो नहीं आपका और कोई सवाल ये है बाई साब बच्चे हैं बेटा है बच्टी साल का बेटी है चो तीस साल की तो वे ये जतुनका सिरका और अधरक लसन का ये बनाते हैं ले सकते हैं ना एक ताइम हाँ ले सकते थीक रहेंगे जैसे बलोगी दिना होएगी तो वायसे तो थीक है पर ले सकते है कोँश हुआ रहे मुँ आगले तो नहीं हो जागे गरमी से ना ना ए तो महासे होंगे भी तो भी खतम हो जाते है इस से ये अजीब गरीव है खाली जैतुन का सिरका भी दे सकते हैं इने बाकी चीजे नहीं भी मिलाएं तो कोई बात नहीं और बताई क्या सवाल है और एक नाती है मेरा छैसाल का भाई साव उसको ये जतून का नमक दे सकते है उसके पेट में कभी कभी गयास बन जाबती है आधी चुटकी दे सकते हैं आधी चुटकी अच्चा, हाँ ठीक है और दिन में एक बार या दो बार बस आधी चुटकी जुसरा छोटे बच्चों की खुराक होती है चवनी बच्चों के घुक चवनी बच्चों को देते हैं जो 12 साल से कम। और आपके कॉल करने से हमारा प्रोगाम ही बन जाता है। हमारे वीवर जानने लगें सब लाखों। लाख हों और आपका फोन नहीं आता तो ये त्यागी जी भी आप पूछते हैं आज फोन नहीं आया दियावती जी तुमारी बेहन का उन्हें पता ही नहीं आपका हमारा रिष्टे का दिखिया हमारे अलावा ये भी आपसे महबत करने लगे त्यागी जी और इनके लिए भी थोड़ा दूआ किया करिये और कोई सवाल नहीं जब आप तक मेरे सारे निसके पहुंच दिया जिस दिन तो उस हिलाके में तो आप ही प्रैक्टिस करना हमारा तो रिटार्मेंट हो जाएगा और आपके हां लोग चक्कर लगाएंगे लेकिन अच्छी बात दियेगा आपको असली नकली की पहचान हो गई आप तो द कामदारों को भी असली चीज बता सकते चाहे वो वेद नहीं है तेकिन सीख तो लिया इतना और मुझे बड़ा अच्छा लगता जब आप फोन करते हैं बहुत शुक्रिया आपको फोन करने को सुरेश देवी जी है हरियाना से स्वागत है आपका न जी नमसकार जी नमसकार अकेंद जी नमसकार जाहिंद आदाव जैं सर मेरे तीन स्वाल हैं hmm जैसे मेरे बैन की बैटी है घ। काम थ वह फंद्रा साल की है मेरा पास साल से बढ़ गया है मैं नीड की दवाईया लेती हूँ उनके बाद मेरा बढ़ गया है और तीसरा स्वाल है कि मेरी टूँबे बलोग हो रही है जैसे हम टैस्टूब करवाना चाहते हैं उनके लिए कोई उपाए हो तो बताऊं दोनों टूबे बंध है आपके उम्र क्या है? मेरे 47 साल है मेरे पास 2 वेटी है ठीक है ठीक है हाँ देखिए पहला सवाल क्या है? पहला सवाल है किनकी बच्ची है 15 साल की हाइट कम है? अभी गुंजाईश हो सकती है उसमें गौंड मौरिंगा सफेद असली नकली बहुत मिलता है एक गिराम रोजाना पानी में दूद में ये नारियल पानी मिलाकर रोजाना एक बार दें सफेद गौंड मौरिंगा इनकली बहुत मिलता है असली लेने की जमेदारी आप ले और बच्ची को फाइदा मुमकिन है दूसरा सवाल इनका खुद का सवाल है कि इनका वेट बढ़ गया है और इनने लगता है कि नीन की दवाईयां लेने से और ट्यूब ब्लॉक है इनकी दोनों तो देखे एक एक दवा बता रहा हूं ये तीनों को आपके रोगों में फाइदा करेगी आपकी नीन की गोली भी छूट सकती है वजन भी कम हो सकता है और ट्यूब भी खुलना मुम्किन है देखे दवा एक है लेकिन काम बहुत करती है अलोवीरा कस सिर्का सिर्का विनेगर तीन चमच या चार चमच चोटे चाय के चमच एक ग्लास पानी में डाले एक चुटकी में जितना क्हाने का सोडा आए वो इसमें डाले मिक्स करें और रात के समय जब भी आपका सौने का समय हो सौने का समय हो तो उस وقت पी का सो जाय करें यह तीनों काम आपके लिए यह करते हैं आप वरोसा रखें कि अगर आपने असली चीज़े ली तो आपको फाइदा ममकिन है तीसरा दोई सवाल थे हकीम साब